आगरा में सरवाधेत लोग प्रिये चैनल सीन्यूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें थाना एदमारपुर के गाउं में हुई मासूम के हत्या की बाद लोगों में गुस्सा ब्याप्त हो गया है यादो शीना निग्यापन देकर एदमारपुर इंस्पेक्टर के ख़राब कडी-कारवाई करनेki माँग की है थाना एक्दमारपुर के धौर्रह में गुरुबार को भुसे की कोट्री में भुसे से डबा एक सब मिला था इसके बाद लोगों में गुस्शा ब्याप्त हो गया था गुस्साए लोगों ने थाना एत्मातपुर इंस्पेक्टर पर लापरवाई और मिली भगत का आरोप लगाया था इसकी गाज थाना एत्मातपुर इंस्पेक्टर पर गिरी है यादव सेना ने इस मामले में एससपी कारेले पहुंचकर ग्यापन दिया यादव सेना का कहना है कि इंस्पेक्टर ने ला परवाई दिखाई साथ ही धरम के आधार पर आरोपियों पर कड़ी कारवाई नहीं की अन्य था बच्चे की जान बच जा थी यही बचे थी कि आदव सेना के लोगों ने इंस्पेक्टर एत्मातपुर को वर्खाश करने की मांगी है दोर्रा गाउं की समस्या को हम लेकर आये हैं जो दो दिन पहले अपरवाई का नाटक करके दिखाया गया था इस्पेक्टर साब ने कारवाई नहीं की उसमें उस लड़के को निरम सत तरीके से उसकी कई पार्टमों उसकी मरत्यू कर दी गई उसके हत्या कर दी गई है उस सम्मंद में हम S.P. साब गए हैं ग्यापन देने के लिए आए से पुलकुल कारवाई होनी चाहिए और हम इसी सम्मंद में आए हैं कारवाई हमारा पहला उद्देश से है इस्पक्टर साब को मालम परे किसी का बच्चा जाता है तो उसकी माँ को उसके बाप को क्या तकलिप होती है इकला ता चराग ता आज घर में बुझ चुका है इनकी लापरवाई रही है दो दिन पहले इनसे सिकायत की गई थी इन्हों ने उसमें कोई गौर्ण नहीं किया है हाँ इस्पक्टर साब मिल गए थे इनसे बात हुई है लेकिन इन्हों ने कोई धिहन नहीं दिया है और समाज को इन्हों ने बचाया है दूसरी पार्टी से मिल गाई थे और जो अत्यारी हैं वो उस लड़के के चाचा ने अता हुने पकड़के स्वेम उनको दिया था लेकिन इन्हों ने फिर भी लापरवाई बरती है कर दो कि इन्हों ने अच्पाद किया है अचलम साथ थे दोनों आप जो है वही मुचलन समाज थे इस्पेक्टर साब ही मुचलन समाज थे दोनों ने मतलब अच्पाद करके बच्चे की मतलब पुलिस के आला अधिकारी इंस्पेक्टर की भूमिका की जाज परताल में जोते हैं जाज के बाद ही कारवाई तया होगी राकिश कनौजिया सी न्यूज आगरा